आज के समय में जितने भी गैंग्स्टर का नाम आप सुनते हैं, उनका किसी ना किसी लड़की से कनेक्शन जरूर होता है। जिन्दगी एहशो आराम में कटेगी या किसी नर्क जैसी हो जाएगी। आपको बता दें कि जानी मानी बॉलिवुट एक्ट्रिस बड़े-बड़े गैंग्स्टर और अंडर वल्डॉन के साथ रिलेशन्शिप में रह चुकी हैं। आज हम आपको ऐसी पांच एक्ट्रिस के बारे में बताने वाले हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर हैं हेरोईन मौनिका बेडी। मौनिका ने बड़े परदे पर कई बड़े सिधारों के साथ काम किया है। हाला कि वो जादा सुर्खियों में निजी जीवन को लेकर रही। मौनिका बेडी का रिष्टा अंडरवल्डाउन अबू सलेम के साथ रहा। अबू सलेम ने तो ये तक दावा किया कि उनके शादी मौनिका से हो चुकी है। लेकिन मौनिका ने इस रिष्टे को कभी भी स्विकारा नहीं। इस रिष्टे की वज़े से मौनिका बेडी को जेल में भी कई साल गुजारने पड़े। दूसरी हिरोईन जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो बॉलिवोड दुनिया में अपने दौर की सबसे खुबसूरत अभनेत्रियों में से एक रही। मंदाकनी को सबसे ज़ादा दो चीजों के लिए याद किया जाता है। एक उनकी फिल्म राम तेरी गंगा मेली और दूसरा अंडर वर्ल डॉन दाओद इबराहिम के साथ उनका रिष्टा। हाला कि मंदाकनी ने कभी खुले तोर पर दाओद के साथ रिष्टे को स्विकारा नहीं लेकिन उनकी दाओद के साथ एक तस्वीर काफी वारल हुई थी जिसके बाद उनकी प्रोफेशनल लाइफ लगभग खत्म हो गए। अब इस लिस्ट में हम आगे बढ़ते हैं और तीसरी एक्टरिस के बारे में आपको बताते हैं। सोना के बारे में कहा जाता है कि हाजी मस्तान उनकी खूबसूर्ती पर मर मिटा। हाजी मस्तान और एक्टरिस सोना के रिष्टे की खूब चर्चा हुई। सोना और हाजी ने शादी भी की। साथ ही ये भी माना जाता है कि वन्स अपॉन टाइम इन मुंबई मूवी इस कपल की लव स्टोरी पर बनी है। इस लिस्ट में लास्ट एक्टरिस अनीता आयूब है। अंडरवल डॉन दाउद का नाम इस एक्टरिस के साथ भी जुड़ा हुआ है। कई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म डिरेक्टर जावेज सिद्धिकी की मौत में दाउद का ही हाथ था। क्यूंकि जावेज ने अनीता को फिल्म में कास्ट करने से मना कर दिया था। जिसके बाद दाउद ने उसकी हत्या करवा दी थी। ये वो पांच ऐसी हिरोईन हैं जिनका नाम अंडरवर्डॉन से जुड़ चुका है। आपको बता दें कि ये सब मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक है। क्राइम तक इसकी पुष्टी नहीं करता है। प्यूरो रिपोर्ट क्राइम तक। प्यूरो रिपोर्ट करता है।